यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम् अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृताम् धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे।
नमस्कार स्टूडेंट्स, आपने अभी सुना महाभारत का सुप्रसिद्ध श्लोक। स्टूडेंट्स, क्या आपको पता है कि महाभारत में सबसे दानवीर पात्र कौन था? कर्ण था। बहुत से लोगों ने उत्तर दिया है कर्ण। तो कर्ण कौन था, इसका जीवन क्या था, इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। कर्ण का जीवन दर्शन। कर्ण का जीवन दर्शन, ये जो पद्य है इसका साहित्य प्रकार है खंड काव्य और खंड काव्य के रचयिता है रामधारी श्री दिनकर जी। तो आइए हम सबसे पहले तो रामधारी दिनकर जी कौन है उनका परिचय लेते हैं, फिर हम देखेंगे कि कर्ण का जीवन दर्शन काव्य क्या है, उसमें ये रामधारी दिनकर जी के विचार किस तरह से व्यक्त किए गए हैं। कर्ण का अपना जीवन बताकर रामधारी दिनकर जी ने अपना विचार व्यक्त किए हैं। तो आइए हम देखते हैं रामधारी दिनकर जी का परिचय। हिंदी के सुप्रसिद्ध कवि रामधारी श्री दिनकर जी का जन्म 1908 में बिहार के मुंगेर जिले के सिमरिया नामक गांव में एक किसान परिवार में हुआ था। उन्होंने प्रारंभिक शिक्षा मुंगेर तथा उच्च शिक्षा पटना में प्राप्त की है। पटना विश्वविद्यालय में स्नातक की उपाधि प्राप्त करके कुछ समय तक अध्यापन कार्य किया। दिनकर जी सीतामढ़ी में सब रजिस्टर और मुजफ्फर कॉलेज में हिंदी विभाग के अध्यक्ष रहे हैं। भागलपुर विश्वविद्यालय के उपकुलपति रहे और भारत सरकार का हिंदी सलाहकार समिति के भी वे अध्यक्ष रह चुके हैं। दिनकर जी की सबसे बड़ी विशेषता क्या थी? बहुत से कवियों ने हिंदी साहित्य में लिखा है, लेकिन रामधारी श्री जी दिनकर जी है वो कुछ अलग किस्म के आदमी थे।
उनकी विशेषता क्या थी? तो दिनकर जी की सबसे बड़ी विशेषता है वे अपने देश और युग के प्रति जागरूकता, देश को जगाने का प्रयत्न किया है। आज हम जो उनकी रचना पढ़ेंगे, कर्ण का जीवन दर्शन, इनमें हमें एक युग अपने देश के लिए कौन सी चीज़ आवश्यक है और हम किस दौड़ में लगे हुए हैं, वही बात एक कर्ण के पात्र द्वारा हमें बताने वाले हैं। दूसरी एक रामधारी दिनकर जी की विशेषता थी कि कवि ने तत्कालीन घटना और विषमताओं का खुलकर चित्रण किया है। उनकी वाणी में शक्ति है, उनकी वाणी में ओज है, उनकी कविता में शोषित और पीड़ित वर्ग की व्यथा है और उसे मुक्ति पाने का जो संघर्ष दिया है वो उनकी रचनाओं में देखने को मिलते हैं, मिलता है। उनकी महत्वपूर्ण रचनाएं कौन-कौन सी हैं? उनकी उर्वशी, रश्मिरथी, रेणुका, हुंकार, रसवंती और कुरुक्षेत्र, यह उनकी काव्यकृतियाँ हैं। उसमें जो उर्वशी काव्य है, उन, उसको, उस काव्य को 1972 में ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और उनका जो दूसरा काव्य संग्रह है रश्मि रथी, तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं कर्ण का जीवन दर्शन, वो ये खंड काव्य रश्मि रथी से लिया गया है। ऐसे तो उन्होंने बहुत सारा गद्य साहित्य भी लिखा है, पर आज हम जो देखने वाले हैं कर्ण का जीवन दर्शन, तो ये जो कर्ण का जीवन दर्शन है, यह खंड काव्य कौन से काव्य से लिया गया है? तो रश्मि रथी से लिया गया। अब हमें एक प्रश्न आता है कि खंड काव्य किसे कहते हैं? खंड काव्य यानी क्या? तो खंड काव्य यानी पूरे महाकाव्य के किसी एक छोटे से प्रसंग अर्थात घटना के, उस घटना या प्रसंग को काव्य स्वरूप देते हैं, उसे कहते हैं खंड काव्य। हमारे भारतीय साहित्य में दो महाकाव्य हैं, रामायण और महाभारत। अगर हम रामायण अभी पढ़ने जाएं तो पूरा साल निकल जाए, बहुत महीने निकल जाते हैं, लेकिन वो पूरा काव्य नहीं, पर उसमें से एक छोटी सी घटना, एक प्रसंग को लेकर ये जो कोई कवि अपना काव्य स्वरूप बनाता है, इसे कहते हैं खंड काव्य। तो आज हम पढ़ने वाले हैं कर्ण का जीवन दर्शन। हमें ज्ञात है कि सबसे दानवीर पात्र कौन था? कर्ण था। कर्ण किसका पुत्र था? तो कुंती पुत्र था।
तो जब महाभारत युद्ध से पहले ये कर्ण को श्री कृष्ण समझाते हैं कि हे कर्ण, तुम पांडवों में श्रेष्ठ हो और ज्येष्ठ भी हो, यानी बड़े भी हो, लेकिन ये कर्ण का जीवन जो था वो अन्याय और अपमान से भरा हुआ था। तो उनके जीवन में उनकी मित्रता दुर्योधन से हुई थी। तो कृष्ण समझाते हैं कि महाभारत युद्ध होने वाला है, इससे पहले तुम अपने भाइयों को साथ दो, उनके पक्ष में चले आओ। लेकिन ये कर्ण जो था मित्र धर्म निभाता है कि नहीं, पूरे मेरा जीवन जो संकटमय था उस दौरान दुर्योधन ने मेरा साथ दिया है, तो मैं अब उसे छोड़ सकता नहीं हूँ। तो कृष्ण ने बताया कि तुम अपने भाइयों को साथ दो, पांडव पक्ष में चले आओ। तो उसके उत्तर रूप जो कर्ण ने कहा है कि तुम मुझे किसी भी प्रकार की लालसा मत दो। कृष्ण ने कर्ण को समझाने के लिए कहा था, तुम पांडव पक्ष में चले आओ, तुम ज्येष्ठ हो यानी बड़े हो, तो बड़े पुत्र को ही राजा बनाया जाता है, तो आपको मैं इस नगरी का राजा भी बना दूंगा। तो उसके उत्तर रूप जो कर्ण बात करते हैं कि नहीं, मुझे ऐसी लालसा मत दो, तो उसके उत्तर रूप जो काव्य है वही है हमारा काव्य कर्ण का जीवन दर्शन। और कर्ण ये श्री कृष्ण भगवान को उत्तर देते हुए कहते हैं कि वैभव विला की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं, बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल, करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभव। चिंता प्रभुत अतल्पहास, कुछ चाकचिक्य और कुछ क्षण विलास, पर यह भी यही गंवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे जो मनुष्य होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रत्न लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं।
प्रासादों के कान का शिखर होते कबूतर के ही घर, महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न वो सोता है। बसता वही पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में, होकर सुख समृद्धि के अधीन, मानव होता निता तपक्षीण। सत्ता किरीट मणिमय आसन करते मनुष्य का तेज हरण। नर विभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुज को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल, नर गले बने सुमधुर और कोमल, पर अमृत कलेश का पिए बिना, आतप अगन में जिए बिना, वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झांझावातों में, पीते जो वारी प्रपातों में, सारा आकाश अयन जिसका, विषधर भुजंग भोजन जिसका, वे ही फणी बन छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़, मैं कृष्ण, मैं पक्षीराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी विष उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, अही पास काटना है मुझको। रणखेत पाटना है मुझको, अही पास काटना है मुझको, अही पास काटना है मुझको, अही पास काटना है मुझको। तो आइए अब हम समझते हैं इस काव्य के सारांश को, कर्ण का जीवन दर्शन। कि जब श्री कृष्ण भगवान ने कुंती पुत्र कर्ण को समझाया कि तुम पांडवों में श्रेष्ठ हो और ज्येष्ठ भी हो, यानी बड़े हो, तो आप अपने भाइयों को साथ दो। लेकिन ये कर्ण जो है मित्र धर्म निभाने हेतु दुर्योधन का साथ देना चाहते हैं और श्री कृष्ण से कहते हैं कि तुम मुझे किसी भी तरह की लालच मत दो। और उसके उत्तर वो समझाते हैं कि वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। कर्ण कहते हैं मुझे वैभव और विलास की चाहत नहीं है, यानी वैभव यानी धन और विलास यानी सुख उपभोग। कुछ लोग हैं वैभव और विलास दोनों को एक समझते हैं, लेकिन वैभव का अर्थ होता है धन और विलास यानी सुख के साधन जिससे हमें भोगते हैं, यानी सुख भोगते हैं उस वैभव से, यानी भौगोलिक भौतिक वो जो वस्तुएं हैं उसे हम कहते हैं। तो वैभव और विलास की चाह नहीं है। चाह का अर्थ होता है चाहत, इच्छा।
तो कर्ण कहते हैं, मुझे धन, वैभव यानी सुख, सुविधा आदि की तुम लालच देते हो, लेकिन मुझे उसकी चाहत नहीं है, इच्छा नहीं है, अपनी कोई परवाह नहीं। कर्ण कहते हैं, मेरा जीवन तो संकट से भरा हुआ था, तो मुझे अपनी कोई परवाह नहीं है, बस यही चाहता हूँ केवल दान की देव सरिता निर्मल करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे। और हमें पता है कि कर्ण जो थे वो दानवीर थे। तो ये क्या चाहते हैं कर्ण कि केवल बस यही चाहता हूँ कि दान की देव सरिता, सरिता का अर्थ होता है नदी, नदी कभी रुकती नहीं है। तो ये कहते हैं कि दान की देव सरिता कि जिस तरह नदी हमेशा बहती रहती है, इसी तरह मेरे हाथों से भी दान सदा होने वाला हो, यानी दान की देव सरिता, निर्मल, निर्मल यानी पवित्र, जिस तरह पवित्र नदी गंगा बहती रहती है, इसी तरह मेरे हाथों से भी हमेशा दान लोगों को दिया जाए। करतल, करतल शब्द का अर्थ होता है हथेली, करतल से झरती रहे, यानी मैं मेरे हाथों से हमेशा लोगों को दान देता रहूं। जिस तरह नदी कभी नहीं रुकती, इसी तरह मैं भी कभी न रुकूं। मेरी हथेली से, मेरे हाथों से हमेशा लोगों को दान दिया जाए और निर्धन को भरती रहे सदा। जो कंगाल लोग हैं, निर्धन है, गरीब है, जिनके पास पैसे नहीं है, निर्धन, निर्वत्ता धन, यानी जिसके पास धन नहीं है वो निर्धन, उनको भरती रहे सदा। क्यों? क्योंकि कर्ण का तो जीवन था हमेशा लोगों को दान देना, और हमें भी पता है कि दान कर्ण को हम किस तरह से पहचानते हैं, तो दानवीर के रूप में पहचानते हैं। तो ये कर्ण कहते हैं कि मुझे वैभव विलास यानी सुख, धन, इसकी चाहत नहीं है, बस मेरे हाथों से हमेशा लोगों को दान दिया जाए और निर्धन जो है उसको मदद रूप में होता रहा। ये जब श्री कृष्ण ने कहा था कि पूरा हम तुम्हें पूरा राज्य सौंप देंगे, तब कर्ण ने कहा कि तुम मुझे ये राज्य की लालच लालसा मत दो, तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पाता क्या नर कर प्राप्त विभव।
चिंता प्रभुत अतल्पहास कुछ चाकचिक्य कुछ क्षण विलास। यानी ये कर्ण श्री कृष्ण से कहते हैं कि तुम मुझे राज्य देने की लालसा मत दो। तो राज्य क्या है? तुच्छ है। राज्य क्या है केशव? श्री कृष्ण से प्रश्न करते हैं ये कि राज्य क्या है केशव? केशव केशव यानी श्री कृष्ण भगवान। पाता क्या नर कर प्राप्त विभव? यानी जो नर है, मनुष्य है, वो विभव विभव यानी वैभव वैभव पे आप प्राप्त करके ये नर क्या प्राप्त करता है? हमें लगता है हमारा जीवन सुखी हो जाता है वैभव वगैरह धन संपत्ति से, लेकिन धन संपत्ति से हमें क्या प्राप्त होता है? तो कर्ण बताते हैं कि धन वैभव से हमें चिंता प्रभुत प्राप्त होता है, यानी चिंता प्रभुत प्रभुत यानी अधिक अधिक मात्रा में हमें चिंताएँ प्राप्त होती है। अतल्पहास, अति अल्प मात्रा में यानी क्षणिक मात्रा में हमें हास्य मिलता है। कुछ चाकचिक्य, चाकचिक्य का अर्थ होता है चमक दमक, यानी ये कृष्ण से कहते हैं कि तुम मुझे राज्य देने की बात करते हो तो नर जो है यानी मनुष्य है वो वैभव प्राप्त करके क्या पाता है? तो बहुत सारी चिंताएँ प्राप्त होती हैं। अतल्प हास्य यानी थोड़ी मात्रा में हमें हास्य मिलता है और कुछ चाकचिक यानी कुछ क्षण के लिए हमें चमक दमक मिलती है और कुछ क्षण विलास और कुछ क्षण के लिए हमें ये धन संपत्ति का सुखोपभोग मिलता है। पर यह भी तो यही गंवाना है, कुछ नहीं साथ ले जाना है। यानी जिसकी तुम मुझे लालच दे रहे हो ये सब यहीं गवा देना है। जैसे ही मृत्यु हो जाएगी हमें खाली हाथ चले जाना है, कुछ भी अपने साथ यानी स्वर्ग में लेकर नहीं जाना है। तो यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि नर वैभव प्राप्त करके क्या प्राप्त करता है, तो बहुत सारी चिंताएँ, कुछ क्षण के लिए हास्य, कुछ क्षण के लिए चमक दमक और कुछ क्षण के लिए वैभव यानी सुख। पर यह भी यहीं गवा देना है और मृत्यु के साथ हमें खाली हाथ लौट जाना है। आगे कहते हैं, मुझसे जो मनुष्य होते हैं कंचन का भार न ढोते हैं, पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। यानी ये कर्ण जो है श्री कृष्ण से कहते हैं कि मुझसे जो मनुष्य होते हैं, यानी मुझसे यानी मेरे जैसे जो इंसान होते हैं, कर्ण के जैसे, वो मनुष्य क्या करते हैं, तो कंचन का भार न ढोते हैं। कंचन, कंचन शब्द का अर्थ होता है सोना।
तो बताते हैं, वो कभी भी कंचन का भार न ढोते हैं। यानी जो राजा लोग हैं अच्छे अच्छे सोने के गहने वगैरह पहन लेंगे अपने शरीर ऊपर, गले में माला पहनेंगे, हाथों में बाजूबंद, सिर पर मुकुट और वगैरह सब कंचन यानी सोने से पूरा अपना शरीर लाद देते हैं। लेकिन ये कर्ण कहते हैं, मुझसे जो मनुष्य होते हैं कंचन का भार न ढोते हैं, यानी सोने का भार कभी नहीं उठाते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। यानी कर्ण का तो जीवन ही था लोगों को दान देना। तो बताते हैं कि धन हमें क्यों प्राप्त करते हैं, तो बिखराने के लिए, और रत्न जो है लुटाने के लिए, यानी लोगों की मदद करने के लिए। जग से कभी ना कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। यानी ये कर्ण जैसे लोग हैं वो इस जग से यानी दुनिया से कुछ भी नहीं लेते हैं, केवल दान ही हृदय का देते हैं। दान ही हृदय का देते हैं यानी लोगों के हृदय पूर्वक दान देते हैं, लोगों की मदद करते हैं, किसी को दिखाने के लिए नहीं, परंतु हृदय पूर्वक उनकी सद्भावनाएं होती है, सदिच्छाएं होती है, इसलिए हृदय का दान देते हैं। यानी हमें खास ध्यान रखना है, दान ही हृदय का देते हैं, यानी हृदयपूर्वक दान देते हैं। आगे जब श्री कृष्ण ने कहा कि तुम्हें वैभव विलास प्राप्त होगा, तुम्हें पूरे राज्य का राजन बना दिया जाएगा और तुम्हें अच्छे महलों में रहने को मिलेगा, तब कर्ण ने श्री कृष्ण ने कहा, श्री कृष्ण से कहा कि प्रासादों के कानकाब शिखर होते कबूतर के ही घर। यानी प्रासादों में, प्रासाद का अर्थ होता है महल, कि प्रासादों के कानकाब शिखर, कानकाब कनक वत्ता आभा, कनक की आभा वाला, कनक का अर्थ होता है सोना, कि सोने की आभा वाला जो महल होता है तुम्हें रहने के लिए मिलेगा। तब जब ये कर्ण कहते हैं कि तुम मुझे इन महलों की लालसा मत दो, कि जो, क्योंकि ये जो महल जो होता है, जो महल होते हैं वो तो कबूतर के घर होते हैं। महल के कहीं कुछ ऐसी जगह छूट जाते हैं, वहाँ पर कबूतर अपना घर बना लेता है। तो कहते हैं कि प्रासादों के कानकाब शिखर पर कबूतर के घर होते हैं और महलों में गरुड़ न होता है। ये जो गरुड़ है ये ऐसे ऐसे महलों के कोई छुटी हुई जगहों पर जब कबूतर घर बना लेता है, लेकिन जो गरुड़ होता है वो ऐसी जगह नहीं रहता। ये कबूतर की तरह अपना घर महलों में नहीं बनाते।
आगे कहते हैं, महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है। कंचन कंचन का अर्थ भी होता है सोना। यानी श्री कृष्ण से क्या कहता है कर्ण कि प्रासादों के कानका शिखर, यानी महलों के कनक आभा वाले शिखर, यानी महलों के सोने के जो शिखर होते हैं, यानी अच्छा खासा जो महल होता है जिसमें सोना सजाया धजाया जाता है, ऐसे महलों में तो कबूतर रहते हैं, लेकिन जो गरुड़ होते हैं वो कभी महल में नहीं रहता और कंचन पर कभी नहीं सोता है, यानी सोने के ऊपर कभी नहीं सोता है। तो गरुड़ कहाँ रहता है कि बसता वही पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में। तो गरुड़ जो होता है पंछी, वो पहाड़ों में रहता है और सैलों की फटी दरारों में, सैलो यानी पत्थर, जो पर्वत रहते हैं पत्थर के, उनकी कुछ फटी वगैरह दरार पड़ जाती है, उस जगह पर ये गरुड़ रहते हैं। ये कबूतर की तरह महल में नहीं रहते हैं। सुख समृद्धि के अधीन मानव होता नहीं था तपक्षीण, यानी जैसे जैसे मनुष्य को सुख और समृद्धि प्राप्त होगी, ये मनुष्य जो है सुख और समृद्धि के अधीन हो जाएगा। अधीन का अर्थ होता है दास, नौकर, यानी भौतिक वस्तुएं उसे सुख देने लगेगी, तब मानव होता नहीं था तपक्षीण। मनुष्य के भीतर जो तेज है, उसकी जो शक्ति है, वो नष्ट होती जाएगी। तप क्षीण यानी उसका जो तप है वो क्षीण होता जाएगा, वो इंसान प्रभावहीन होता रहेगा। आज हम देखते हैं कि पहले के जो मनुष्य थे, हमारे बुजुर्ग जो थे, हमारे पुरखों जो थे, वो कई सालों तक जीते थे, सौ सौ साल तक। लेकिन आज जैसे जैसे हमें सुख सुविधा मिलती गई, ऐसे ऐसे हमारा जीवन कमज़ोर होता चला गया। पहले चक्की पीसते थे, कुएं से पानी लाते थे, तो बहुत श्रम पड़ता था हमारे शरीर को, ताकि तंदुरुस्ती बनी रहती थी। लेकिन आज जैसे जैसे सुख सुविधा मिल रही है, तो हमारा शरीर भी क्षण ही क्षण हो, उसमें क्षणिक होता जा रहा है, यानी हमारा जो तप है वो प्रभावहीन होता जा रहा है।
इसीलिए ये कर्ण कहते हैं, होकर सुख समृद्धि के अधीन मानव होता नहीं तत्व पक्षी। जैसे जैसे सुख सुविधा मिलती जाएगी, ऐसे ऐसे मनुष्य के भीतर जो उसका जो तेज है वो कम होता जाएगा। आगे कहते हैं, सत्ता किरीट मणिमय आसन करते मनुष्य का तेज हरण। जब श्री कृष्ण ने कहा था कर्ण को, तुम्हें अच्छी खासी सत्ता मिलेगी, तुम राजन बना जी, तुम्हें राजन बनाया जाएगा ताकि तुम राजा हो, फिर तुम्हें <clears throat> सत्ता होगी, किरीटी होगी, मणिमय आसन मिलेगा, सिंहासन प्राप्त होगा। लेकिन कर्ण कहते हैं कि सत्ता, किरीट, किरीट का अर्थ होता है मुकुट, और मणिमय आसन यानी मणि से सजाया हुआ आसन जो है वो सारी चमक दमक रहती है, तो वो मनुष्य का तेज हरण कर लेते हैं। मनुष्य के भीतर भी तेज है, मणि के अंदर भी तेज है, सोने के भीतर भी तेज है। ये सोने का मुकुट है वो भी तेजवान है यानी चमकीला है। तो ये जो सोने का मुकुट है वो मणिमय आसन, उस तेज के आगे मनुष्य का तेज कुछ भी नहीं लगता। यानी ये सुख सुविधा के आगे सोने की चमक और मणिमय आसन की जो चमक है उसके आगे मनुष्य की जो चमक है, उसकी जो शक्ति है वो कमज़ोर साबित होती है। इसीलिए कहते हैं कि सत्ता किरीट मणिमय आसन करते मनुष्य का तेज हरण। मनुष्य के भीतर जो तेज है, जो शक्ति है, वो ये सारी चीज़ें हर लेती है। क्यों? क्योंकि मनुष्य में जो शक्ति है, लेकिन जैसे जैसे सुख सुविधा मिलती जाएगी उसे सत्ता का अभिमान आएगा, अपना भौगो भौतिक सुख सुविधा के कारण सोने वगैरह का घमंड आएगा, इसलिए उसके अंदर जो शक्ति थी वो धीरे धीरे नष्ट हो जाएगी। आगे कहते हैं, नर विभव हेतु ललचाता है पर वही मनुज को खाता है। यानी मनुष्य वैभव के हेतु ललचाता है। आज बहुत से इंसान हैं, सभी नर नारियाँ, यानी विभव, विभव का अर्थ होता है वैभव, वैभव के हेतु ललचाता है कि मुझे ये मिलेगा, मुझे ये मिलेगा, पर वही मनुज को खाता है। कोई गरीब होगा तो उसे ज़्यादा चिंता नहीं होगी, लेकिन जैसे अमीर बनता जाएगा उसे चिंता होगी, मेरा धन, मेरा धन, वो रात को शायद सो भी नहीं सकेगा। तो कई इसीलिए कहते हैं कि नर विभव हेतु ललचाता है और वही मनुज को खाता है। यानी जैसे जैसे वैभव विलास मिलेगा, धन मिलेगा, संपत्ति मिलेगा, तो वही लालच मनुज को, मनुष्य को खा जाती है। मनुज, मनुज का अर्थ होता है मनुष्य।
आगे कर्ण कहते हैं कि चांदनी पुष्प छाया में पल, नर गले बने सुमधुर और कोमल। यानी कर्ण जो सुखी इंसान है, उसकी चांदनी और पुष्प छाया में पल, इसके द्वारा उपमा दी जाती है कि चांदनी में पलते हैं कुछ लोग, पुष्प छाया में पलते हैं, यानी सुख सुविधा से पलते हैं, अच्छी खासी उनके पास धन दौलत है। ऐसे लोगों के लिए उपमा दी गई है कि चांदनी पुष्प छाया में पल, नर गले बने सुमधुर और कोमल। यानी जो सुख के जो साधन है, उससे ये नर गले बने सुमधुर और कोमल, जैसे जैसे सुख सुविधा मिलती जाएगी, वैसे वैसे मनुष्य कोमल होता चला जाएगा, कमज़ोर हो जाएगा। पर अमृत क्लेश का पिए बिना, क्लेश क्लेश यानी वेदना, अमृत कलेश का पिए बिना, आतप अखंड में जिए बिना, आतप यानी धूप और अखंड यानी आंधी, आतप अखंड में जिए बिना वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। यानी सुख सुविधा जैसे मिलती जाएगी, ऐसे ऐसे मनुष्य का तेज है, उसके जो उसके भीतर कोमलता आ जाएगी, यानी कमज़ोर चल होता जाएगा। पर अमृत क्लेश का भी पिए बिना, यानी जब तक वो दुख नहीं सहेगा, कष्ट नहीं सहेगा, तब तक उसके भीतर ताकत नहीं आएगी। आतप अखंड में जिए बिना, यानी धूप आंधी वो सहेगा नहीं, तब तक वह पुरुष नहीं कहला सकता, यानी उसके अंदर मर्दानगी नहीं आएगी। उसे बहुत कुछ सहन करना है, तभी इसके भीतर शक्ति आएगी और वो विघ्नों को नहीं हिला सकता। विघ्न यानी संकट, यानी मनुष्य को बलवान बनना है तो उसे धूप आंधी सब कुछ सहना पड़ेगा। लेकिन जैसे जैसे सुख सुविधा मिलती जाएगी तो वो तो कोमल होता जाएगा। फिर कभी भी कोई भी संकट आएगा तो उस संकट के आगे वो कोमल इंसान जो कमज़ोर है वो टिक नहीं सकेगा। लेकिन जो इसने धूप आंधी सब कुछ सहा है वो कठोर होता चला जाएगा, उसके भीतर शक्ति आएगी। कर्ण कहते हैं, उड़ते जो झांझावातों में, पीते जो वारी प्रपातों में, सारा आकाश अयन जिसका, विषधर भोजन भोजन जिसका। यानी कर्ण कहते हैं उड़ते जो झांझावातों में, झांझावात यानी उस शब्द का अर्थ होता है तूफान।
तो झंझावात में जो उड़ सकता है, पीते जो वारी प्रपातों में, वारी शब्द का अर्थ होता है पानी, और पानी कहाँ पीते हैं? प्रपातों में, यानी झरनों में। तो कर्ण कहते हैं कि उड़ते जो झंझावातों में, पीते जो वारी प्रपातों में, सारा आकाश अयन जिसका, अयन अयन का अर्थ होता है गमन, यानी उसको उड़ने के लिए पूरा आकाश है, ऐसा जो पक्षी है वो है गरुड़। तो कहते हैं कर्ण, मैं तो गरुड़ के समान हूँ, जो झंझावातों में उड़ सकता है, तूफान में उड़ सकता है, पीते जो वारी प्रपातों में, यानी झरनों का वो पानी पीता है, और सारा आकाश अयन जिसका, उड़ने के लिए उसके लिए सारा आकाश है, और विषधर भुजंग भोजन जिसका, ये भुजंग, भुजंग शब्द का अर्थ होता है सांप। तो लोग सांप से डरते हैं, तो उसी सांप को ये गरुड़ खा जाता है। और विषधर, विषधर यानी विष को धारण किया हुआ विषीला जो भुजंग है उसे ये गरुड़ खा जाता है। भुजंग शब्द का अर्थ हमें ध्यान रखना है। वे ही फणिबंध छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। यानी ये गरुड़ जैसे पक्षी जैसे लोग हैं, वही फणिबंध छुड़ाते हैं। ये कबूतर की तरह महल में नहीं रहते, ये तो तूफानों में उड़ सकते हैं, तूफानों से टकराते हैं। और विषधर भुजंग उससे भी नहीं डरते, लेकिन उससे अपना भोजन बना लेते हैं, विषधर भुजंग को खा जाते हैं। अगर सांप किसी को काटता है तो उसके विष से, उसे जहर से इंसान मर जाता है। इंसान भी इस विषधर भुजंग से डरता है, लेकिन ये गरुड़ है, ये ऐसे सांपों से डरता नहीं है, लेकिन उससे खा जाते हैं, अपना भोजन बना लेते हैं। तो ऐसे गरुड़ पक्षी जैसे वीर लोग ही फणिबंध छुड़ाते हैं, ऐसे लोग ही फणिबंध छुड़ाते हैं, वे ही फणिबंध छुड़ाते हैं। यानी फणिबंध जब सांप होता है वो किसी इंसान को चारों ओर से लपेट कर अपनी फैन चढ़ा लेता है, तो उसे जो सांप जो लिपटा हुआ है उसे कहते हैं फणिबंध। उसे छुड़ाना बहुत मुश्किल कार्य है। तो इसे छुड़ाना कौन छुड़ा सकता है? तो गरुड़ पक्षी जैसे लोग ही छुड़ा सकते हैं। धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़, मैं कृष्णा, मैं पक्षी राज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज।
श्री कृष्ण से क्या कहते हैं कर्ण? श्री कृष्ण, मैं तुम्हारी लालच में आने वाला नहीं हूँ। मैं कबूतर को तरह की तरह लालची नहीं हूँ। मैं कबूतर की तरह लालची नहीं हूँ। मैं तो गरुड़ के समान हूँ। मैं गरुड़, कृष्ण, मैं तो पक्षीराज हूँ। पक्षीराज पक्षीराज का अर्थ होता है गरुड़। पक्षियों में जो राजा है वो पक्षीराज यानी गरुड़। बता दे, मैं तो पक्षियों में जो राजा है ऐसे गरुड़ के समान हूँ। सिर पर न चाहिए मुझे ताज, यानी मुझे मुकुट नहीं चाहिए। मैं कोई राजा बनना नहीं चाहता कि मुझे ताज चाहिए। दुर्योधन पर है विपद घोर, सकता न किसी विष उसे छोड़। यानी कहते हैं कि आज मेरा जो मित्र था, जो दुर्योधन, इसके ऊपर विपद आई है। विपद यानी संकट आया है और घोर संकट आया है, तो इसे किसी वो विष छोड़ नहीं सकता, यानी कोई भी विष उसे बचा नहीं सकता। सभी लोग उसे मारने जुटे हैं, तो मैं उसका मित्र धर्म निभाकर उसे बचाना चाहता हूँ। रणखेत पाटना है मुझको, अही पास काटना है मुझको। रणखेत पाटना है, रणखेत का अर्थ होता है युद्ध भूमि। तो बताते हैं कि मुझे इस युद्ध भूमि में जो दुर्योधन पर संकट आया है, तो ये युद्ध भूमि में मुझे उसका साथ देना है, यानी दुर्योधन का साथ देना है। रणखेत पाटना है मुझको, अही पास काटना है। अही पास, अही का अर्थ होता है सांप और अही पास का अर्थ होता है फणीबंद। जिस तरह सांप ये फैन लगाकर बैठ जाता है, जैसे मैंने अभी बताया फणीबंद, इसका ही अर्थ होता है अही पास। अही का अर्थ होता है सांप। तो अही पास काटना है मुझको, यानी सांप जो फैन लगाकर बैठ गया है और दुर्योधन के ऊपर यानी उसको पराजित करने की कोशिश करता है, तो बताते हैं कि मुझे दुर्योधन का ये संकट काटना है मुझको, यानी उसका संकट दूर करना है, मुझे दुर्योधन का साथ देना है। ऐसे उत्तर रूप श्री कृष्ण से ये कर्ण कहते हैं कि मुझे अही पास काटना है। तो यहाँ पर ये कर्ण जो है उसका जीवन हमें पता चलता है कि ये किसी भी लोभ लालच में आने वाले नहीं हो। लोगों को हमेशा दान ही देते रहे हैं और अपने भाइयों के से भी पर, यानी अपने भाइयों से भी पर ज़्यादा महत्व अपने मित्र को देते हैं। तो इस काव्य में हमें क्या सीखना है? तो हमें एक तो किसी भी तरह से लालच में नहीं आना है, दूसरा कि हमें जो वैभव या सुख सुविधा है जैसे भौतिक चीज़ों का, उसके पीछे अंध होकर भागना नहीं है, और हमें जो सच्ची मित्रता निभाना है वो मित्र धर्म धर्म हमें निभाना है। तो कर्ण का जीवन दर्शन, ये जो काव्य था, इसमें हमें यही बात सिखाई जाती है। और कर्ण अपने आप को इस गरुड़ पंछी की तरह बताते हैं कि उसे कोई भी सांप यानी फणिबंध से छुड़ा सकता है, ऐसा कोई वीर जो है तो वे गरुड़ पक्षी ही है। तो हमें गरुड़ की तरह बनना है जो पंछियों में राजा है। तो यहाँ पर हमारा ये जो काव्य था कर्ण का जीवन दर्शन, ये पूर्ण हुआ है। अस्तु।